रक्त लाल होता है लेकिन नसे नीली दिखाई देती है आप अपने हाथ पावो पर नजर दोड़ाएंगे तो देखेंगे कि नसे नीली दिख रही है जबकि इन नसों में बहने वाले रक्त का रंग लाल होता है ऐसा क्यों होता है? जानते हैं इसके पीछे का विग्यान हमारे शरीर में दो तरह की नलिकाय होती है जो खुन ले जाने का काम करती है हमनिया हमारे हृदे से पूरे शरीर को ऑक्सीजन युक्त रक्त सप्लाई करती है जब कि नसे कार्बन डायोकसाइड युक्त खून को वापस फेपरों और हृदय में पहुचाती है जिससे उसकी सफाई हो सके यह जरूरी होता है कि यह गंदा रक्त रिदय की तरफ ही जाए इसलिए इनमें वाल्म लगे होते हैं यह एक तरफ खुलने वाले दर्वाजे की तरह होते हैं आप बात कर लेते हैं कि नसे नीली क्यों दिखाए देती है नसों में कार्बन डायोकसाइड युक्त रक्त होता है इसलिए उसका रंग लाल हो जाता है वच्चा के नीचे की चर्वी कम आवरिती की रोशनी को सोक लेती है और अधिक आवरिती की रोशनी को परावर्तित करती है इसलिए नसों का रंग हमें नीला दिखाए देता है यह तो आप जानते ही है कि इंद्रधनुष के वर्णख्रम में लाल, नारंगी, पीला, हरा, नीला, गहरा नीला और बैंगनी रंग होते है कम आवरिती का प्रकाश परावर्तित होने से हमें लाल रंग दिखाए देता है जबकि अधिक आवर्यती का प्रकाश परावर्तित होने से हमें नीला रंग दिखाई देता है